बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं Silk Road और हमने जाना है कि लेखक एक कोरा करना चाहता है माउंट कैलाश के, यानी कि माउंट कैलाश की क्या करना चाहता है, परिक्रमा करना चाहता है। अब क्या हुआ है भाई, उसको हो गया है जुकाम और वो सो नहीं पा रहा और डॉक्टर ने कहा है कि ये जुकाम के कारण है और ऊंचाई के कारण ऐसा हो रहा है। अब क्या लेखक स्वस्थ होके ये कोरा को पूरा कर पाएगा, जानते हैं आज के वीडियो में। तो बच्चों चलो करते हैं इस चैप्टर के छठे भाग की शुरुआत। I walked out of the medical college clutching a brown envelope stuffed with 15 screws of paper. तो बच्चों, मैं उस मेडिकल कॉलेज से बाहर निकला पकड़े हुए, क्लचिंग करते हुए यानी कि पकड़े हुए एक भूरे रंग का लिफाफा जो कि भरा हुआ था 15 पेपर के कुछ टुकड़ों से। I had a 5 day course of Tibetan medicine which I started right away. और उसके अंदर क्या था बच्चों, 5 दिन का तिब्बतियन कोर्स था जो कि मैं उसी वक्त शुरू करने वाला था। I opened an after breakfast package and found it contained a brown powder that I had to take with hot water. मैंने जब एक पुड़िया को खोला तो मैंने पाया कि उसके अंदर भूरे रंग का पाउडर है जो कि मुझे लेना है गर्म पानी से। It tasted just like cinnamon. और वो जो भूरे रंग का पाउडर था ना, वो बिल्कुल दालचीनी जैसा लग रहा था। The contents of the lunch time and the bedtime packages were less obviously identifiable. तो बच्चों, जो कंटेंट्स थे, जो अंतर्वस्तु थी लंच टाइम वाली पुड़िया की और बेड टाइम वाली पुड़िया के, वो प्रत्यक्ष रूप से कम पहचानने योग्य थे। तो बच्चों क्या-क्या शब्द हैं यहाँ पे देखिए, 3 शब्द हैं, फटाफट से रिवाइज करते हैं। सबसे पहला है एनवेलप यानी कि लिफाफा, स्टफ्ड मतलब भरा था, कंटेंट्स मतलब अंतर्वस्तु। Both contain small spherical brown pellets. अब उन दोनों के अंदर क्या थी, छोटी सी स्फेरिकल गोलाकार ब्राउन रंग की, भूरे रंग की पेलेट्स थी। They looked suspiciously like sheep dung. और ये जो गोलियां थी ना बच्चों, वो सस्पिशियसली यानी वो संदेहास्पद ढंग से ऐसा लग रहा था जैसे कि किसी भेड़ की डंग हो। But of course I took them, पर फिर भी मैंने उन्हें ले लिया। That night, उस रात, after my first full day's course I slept very soundly. उस मेरे पूरे दिन के कोर्स के बाद, यानी कि पूरे दिन की वो दवाइयाँ लेने के बाद मैं साउंडली सोया, मतलब गहरी नींद में सोया। लाइक अ लॉग, जैसे कि एक लकड़ी का लट्ठा हो। Not a dead man, एक मृत आदमी की तरह नहीं सोया मैं, एक ऐसे सोया जैसे कि एक लकड़ी का लट्ठा हो। Once he saw that I was going to live, Tetsan left me to return to Lhasa.
तो जब उसने देखा कि मैं जीने वाला हूँ, वही तेत्सान को क्या लगा था कि मैं मर जाऊंगा, पर तेत्सान को जैसे ही लगा कि भाई मैं जीवित रहने वाला हूँ, तब तेत्सान ने मुझे छोड़ दिया और वो लौट गया Lhasa. As a Buddhist he told me he knew that it didn't really matter if I passed away. तो भाई तेत्सान ने मुझे कहा कि बुद्धिस्ट होने के नाते वो क्या कर सकता है, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर उसका यानी लेखक का निधन हो जाए तो। But he thought it would be bad for business. पर तेत्सान इसलिए रुका था क्योंकि उसको लगा था कि ये उसके व्यापार के लिए बुरा रहेगा। तो बच्चों यहाँ पे क्या-क्या शब्द है देख लेते हैं। सबसे पहला है ऑब्वियसली। ऑब्वियसली मतलब प्रत्यक्ष रूप से। आइडेंटिफाइबल मतलब पहचान योग्य या फिर पहचान के काबिल। स्फेरिकल मतलब गोलाकार। सस्पिशियसली मतलब संदेहास्पद ढंग से। साउंडली मतलब गहरी नींद में। Darkhan didn't look so horrible after a good night sleep. अभी ही जो डार्कन जो जगह थी वो अब उतनी ज़्यादा भयानक नहीं लग रही थी रात्रि में अच्छे से सोने के बाद। It was still dusty, partially derelict and punctuated by heaps of rubble and refuse. ये जो डार्कन जगह थी वो अभी भी कैसी थी? डस्टी थी, धूसर थी। पार्शली डेरिलेक्ट, आंशिक रूप से क्या थी बच्चों? डेरिलेक्ट थी, जीर्ण थी। एंड पंक्चुएटेड और जगह जगह निशान थे, heaps of rubble and refuse. किस चीज़ के निशान थे? ढेर के निशान थे। और वो ढेर किसके थे? पत्थर के टुकड़े और कचरे के। But the sun shone brilliantly in a clear blue sky. लेकिन जो सूरज था ना वो शानदार ढंग से चमक रहा था उस साफ नीले आकाश में। And the outlook across the plain to the south gave me a vision of the Himalayas. तो बच्चों जो आउटलुक था, जो दृश्य था उस प्लेन का साउथ की दिशा की तरफ, वो मुझे एक झलक दिख रहा, दिखला रहा था हिमालयाज की। तो बच्चों आगे बढ़ने से पहले क्या करेंगे हम, हम इन मीनिंग्स को दोबारा से रिवाइज करेंगे। देखिए सबसे पहला है पास्ट अवे। पास्ट अवे मतलब निधन हुआ। हॉरिबल मतलब भयानक। डस्टी मतलब धूसर। पार्शली यानी कि आंशिक रूप से। डेरिलेक्ट मतलब जीर्ण। पंक्चुएटेड मतलब जगह जगह निशान होना। हीप्स मतलब ढेर। रूबल मतलब पत्थर के टुकड़े। रिफ्यूज यानी कचरा। ब्रिलियंटली मतलब शानदार ढंग से। आउटलुक मतलब दृश्य। विजन यानी कि झलक।
Commanded by a huge snow capped mountain Gurla Mandhata. तो बच्चों वो जो हिमालयाज थे उनके ऊपर नियंत्रण था एक विशाल बर्फ से ढके हुए पहाड़ का, जिसका नाम क्या था? Gurla Mandhata. With just a wisp of cold suspended over its summit. और इसके ऊपर क्या था? अ, एक क्या था? विस्प था, यानी कि छोटा सा टुकड़ा था क्लाउड का, यानी कि बादल का, जो कि लटक रहा था उसके समिट से, उसकी शिखर से, यानी कि इस गुरु मंधाता के शिखर पे क्या था? बादल का एक छोटा सा टुकड़ा था। The town had a couple of rudimentary general stores selling Chinese cigarettes, soaps and other basic provisions. अब ये जो नगर था ना बच्चों, इस नगर में क्या थी? अ कपल ऑफ रूडिमेंट्री, यानी कि एक दो मौलिक जनरल स्टोर की दुकानें थी जो कि बेच रही थी चाइनीज सिगरेट, साबुन और बाकी ज़रूरी सामान, as well as the usual strings of prayer flags. और साथ ही साथ ये दुकानें बेच रही थी ताता किस चीज़ का? भाई प्रार्थना करने वाले झंडों का। इन फ्रंट ऑफ देम, उनके सामने, men gathered in the afternoon for a game of pool. जो आदमी थे वो इकट्ठा हो रहे थे दोपहरी में पूल खेलने के लिए। बच्चों पूल क्या है? एक प्रकार का खेल है। तो यहाँ पे क्या-क्या शब्द हैं देखिए। सबसे पहला है कमांडेड, मतलब नियंत्रण था या फिर क्या था? काबू था। फिर आएगा विस्प, यानी कि छोटा। सस्पेंडेड मतलब लटकता हुआ। समिट मतलब चोटी या फिर शिखर। रूडिमेंट्री मतलब मौलिक। प्रोविजंस यानी सामान और स्ट्रिंग्स मतलब तांता। The battered table looking supremely incongruous in the open air, while nearby women washed their long hair in the icy water of narrow brook that babbled down past my guest house. और बच्चों लेखक क्या बता रहा है कि जिस टेबल पे वो आदमी पूल खेलते थे वो कैसी थी? टूटी हुई टेबल थी जो कि सुप्रीमली यानी कि अत्यधिक इनकॉग्रस लग रही थी, बेतुकी लग रही थी उस खुली हवा में। और फिर क्या हो रहा था? साथ ही साथ आदमी तो पूल खेल रहे थे, पर जो महिलाएं थी वो बाल धो रही थी अपने, कहाँ पर? उस ठंडे बर्फ वाले पानी से। और वो ठंडा बर्फ वाला पानी कहाँ से आ रहा था? उस नैरूसी ब्रुक से, उस, अ, जो एकदम संकीर्ण सा जो नाला था उससे। That babbled down past my guest house. और वो जो नाला था या वो जो छोटी सी नदी थी वो बह रही थी मेरे गेस्ट हाउस के पास से ही।
Darkan felt relaxed and unhurried, but for me it came with a significant drawback. अब जो डार्कन था यानी ये जो जगह थी बिल्कुल तनाव मुक्त और सुस्त सी लग रही थी, पर मेरे लिए ये क्या लेके आई, ये एक महत्वपूर्ण ड्रॉबैक लेके आई। एक ड्रॉबैक लेके आई मतलब एक बाधा लेके आई। There were no pilgrims. क्या नहीं थे यहाँ पे, फिलहाल कोई भी तीर्थ यात्री नहीं थे। I had been told that at the height of the pilgrimage season, the town was bustling with visitors. मुझे बताया गया था कि पिलग्रिमेज सीजन के समय, तीर्थ यात्रा के समय ये जो नगर होता है उसके अंदर हलचल होती है विजिटर्स की, आगंतुक की। तो बच्चों और क्या-क्या होता है इस नगर में अभी जानते हैं। पहले क्या करेंगे, मीनिंग्स रिवाइज करते हैं। देखिए सबसे पहला है बैटर्ड। बैटर्ड मतलब टूटा हुआ। सुप्रीमली यानी कि अत्यधिक। इनकॉन्ग्रस मतलब बेतुका या फिर बेमेल। ब्रुक मतलब नाला या फिर नदी। बैबल्ड मतलब बह रहा था। रिलैक्स्ड मतलब तनाव मुक्त। अनहरीड यानी कि सुस्त। सिग्निफिकेंट मतलब महत्वपूर्ण। ड्रॉबैक मतलब कमी या फिर बाधा। पिलग्रिम्स मतलब तीर्थ यात्री। Many brought their own accommodation और बहुत सारे जो तीर्थ यात्री थे वो अपना अकोमोडेशन, अपना आवास खुद ही ले आते थे। Enlarging the settlement round its edges as they set up their tents which spilled down onto the plain. और ये जो तीर्थयात्री थे वो क्या करते थे, वो विस्तार कर देते थे उस सेटलमेंट का, यानी कि उस आवास का, उस बस्ती का, उसके किनारे पर। यानी कि जो सारे तीर्थयात्री आते थे वो उस नगर के किनारे पर क्या करते थे, अपने टेंट्स लगा देते थे और उस नगर का विस्तार कर देते थे। Which spill down onto the plain. और यही नगर क्या होता था बच्चों, फैल जाता था उस प्लेन तक। I had timed my arrival for the beginning of the season, but it seemed I was too early. मैंने नियतकालिक किया था मेरे आगमन को उस सीज़न की शुरुआत पे ही, यानी कि ये जो तीर्थ यात्रा का जो सीज़न होता है, मैंने क्या किया, नियतकालिक किया कि भाई इस सीज़न के शुरुआत में ही मैं चला जाता हूँ, पर ऐसा लगा कि मैं बहुत ज़्यादा जल्दी आ गया। One afternoon, I sat pondering my options over a glass of tea in Darkan's only cafe. एक दोपहरी को मैं बैठा रहा विचार करते हुए, अपने विकल्पों के बारे में सोचते हुए, चाय की एक ग्लास के साथ डार्कन के इकलौते कैफे में। तो बच्चों क्या सोचा लेखक ने अभी जानते हैं। क्या करेंगे हम, आप भी जानते हैं, हम मीनिंग्स रिवाइज करेंगे। देखिए सबसे पहला है पिलग्रिमेज। पिलग्रिमेज मतलब तीर्थ यात्रा। बस्टलिंग मतलब हलचल। अकोमोडेशन यानी आवास या फिर निवास।
एनलार्जिंग मतलब विस्तार करते हुए, सेटलमेंट मतलब बस्ती या फिर आबादी, एजेस यानी किनारे, स्पिल्ड मतलब फैला हुआ या फिर बिखरा हुआ, टाइम्ड यानी कि नियत कालिक, पॉन्डरिंग मतलब विचार करते हुए और ऑप्शंस यानी कि विकल्पों। आफ्टर अ लिटिल कंसिडरेशन, तो थोड़ा विचार करने के बाद आई कंक्लूडेड, मैंने निष्कर्ष निकाला, दे वर सीवियरली लिमिटेड, और जो मैंने कंक्लूड किया वो क्या था, वो बहुत ज़्यादा सीमित था। Clearly I hadn't made much progress with my self help program on positive thinking, और ये बिल्कुल स्पष्ट था कि मैंने ज़्यादा प्रगति नहीं की थी उस सेल्फ हेल्प प्रोग्राम से पॉजिटिव थिंकिंग की, सकारात्मक सोच की, उस प्रोग्राम से मैंने कोई ज़्यादा प्रगति नहीं की थी। तो भाई क्यों नहीं सोच पाया, कुछ अच्छा विचार क्यों नहीं कर पाया? बच्चों उसके बारे में हम जानेंगे अगले वीडियो में, पर पहले हम इन सारे शब्दों को रिवाइज करेंगे। तो देखिए, सबसे पहला है कंसिडरेशन। कंसिडरेशन मतलब विचार या फिर ध्यान, सीवियरली मतलब बहुत, लिमिटेड मतलब सीमित, पॉजिटिव मतलब सकारात्मक और थिंकिंग यानी कि सोच। वैसे देखिए थिंकिंग का मतलब हम क्या जानते हैं, सोचना या फिर सोचते हुए, पर यहाँ पे थिंकिंग क्या है, थिंकिंग का मतलब यहाँ पर है सोच। तो बच्चों क्या अब लेखक सच में सकारात्मक सोच रख पाएगा, जानेंगे हम अगले वीडियो में। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।